Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और दोस्तों आज है 5 अक्टूबर। हम आज बात करने वाले हैं एक ऐसे शानदार स्टॉक की जो अपने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ चुका है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं none other than Tata power के बारे में। दोस्तों टाटा पावर में यदि मैं आज की बात करूँ तो शानदार सात परसेंट के करीब की भयंकर तेज़ी आज के दिन स्टॉक में देखने को मिल रही है। आपको पता ही होगा दोस्तों लगातार हम 130 के लेवल से इसमें बाइंग के रिकमेंडेशन जो है वो आपको देते जा रहे थे। आज देखिए दोस्तों सारे लेवल्स को क्रॉस करके एक शानदार हाई इस स्टॉक ने बनाया है। एक सौ चौरासी रुपये अस्सी पैसे का शानदार हाई इस स्टॉक ने आज के दिन रिकॉर्ड किया है। और देखिए ये भयंकर तेज़ी आगे भी जारी रहने वाली है। लगातार एक अपमूव स्टॉक में बनती हुई दिख रही है और भयंकर तेज़ी आज के दिन स्टॉक में देखने को मिल रही है। दोस्तों हमारे टारगेट जो हमने आपको दिए थे वन एट्टी रुपीज़ का टारगेट आज इसमें आपके सामने देखिए अचीव होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए फटाफट से हम डिस्कस करने वाले हैं कि आगे की रणनीति क्या होने वाली है टाटा पावर के स्टॉक में और हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए। दोस्तों देखिए यदि आप होल्डर हैं इस स्टॉक के, आपके पोर्टफोलियो में शानदार स्टॉक होल्ड है तो बिल्कुल होल्ड रहने दें, शानदार मुनाफा आपको ये स्टॉक अब भी बनाकर दे सकता है। दोस्तों स्टॉप लॉसेस की आप बात करेंगे तो हमारे हिसाब से एक स्टॉप लॉस आपको लेकर चलना चाहिए वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे का स्टॉप लॉस। ये स्टॉप लॉस आपको इस पर बिल्कुल ध्यान लगाकर चलना है। यदि ये कटता है तो आपको एग्जिट कर लेना है इस स्टॉक से। तो यदि बात करेंगे टारगेट्स की तो हमारे हिसाब से यहाँ से यदि यही तेज़ी बरकरार रहती है तो दो सौ पाँच रुपये के टारगेट्स जल्द ही आपको अचीव होते दिख जाएंगे टाटा पावर स्टॉक में। तो दोस्तों यही रणनीति आपको अपनानी चाहिए इस समय। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, थोड़ा खुद का रिसर्च ज़रूर करें, क्योंकि ये हमारा ओपिनियन था दोस्तों। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसी प्रकार से जो भी रणनीतियाँ होंगी टाटा पावर स्टॉक से रिलेटेड latest news होंगी हम लाते रहेंगे आपके लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।